नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। मणिपुर के एक कुकी संगठन ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई है, जिसमें कुछ ऑडियो क्लिप का हवाला देते हुए दावा किया गया है कि सीएम बीरेन सिंह ने मणिपुर में हिंसा भड़काई है। सुप्रीम कोर्ट में शुक्रवार को याचिका पर सुनवाई हुई। कोर्ट ने कहा कि लीक ऑडियो में आवाज मुख्यमंत्री बीरेन सिंह की है या नहीं, इसकी जांच होनी चाहिए। हम इस जांच के लिए तैयार हैं। दरअसल मणिपुर में हिंसा को लेकर सोशल मीडिया पर कुछ ऑडियो क्लिप वायरल हुए थे। इसमें बीरेन सिंह को कुकी लोगों पर बमबारी और हथियार लूटने की बात कहते सुना गया। Kuki organisation for human right trust ने मणिपुर सीएम के खिलाफ जांच की मांग की याचिका लगाई। उन्होंने कहा, मामले की जांच सीबीआई, ईडी नहीं बल्कि सुप्रीम कोर्ट से चयनित अधिकारियों वाली सीट से कराना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट में CJI D Y Chandrachud, justice JB Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा की बेंच ने याचिका स्वीकार करते हुए याचिकाकर्ताओं को ऑडियो क्लिप की जांच के लिए मटेरियल मुहैया कराने का निर्देश दिया है। मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने पीटीआई को दिए इंटरव्यू में ऑडियो क्लिप मामले पर बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि कुछ लोग उनके पीछे पड़े हैं, एक साजिश चल रही है, मामला कोर्ट में विचाराधीन है, इस बारे में ज्यादा बात नहीं करना चाहिए। मामले को लेकर एक एफआईआर भी दर्ज हो चुकी है। मणिपुर में शुक्रवार को एक बार फिर हिंसा हुई। जिरीबाम जिले के जेरावन गांव में हथियारबंद उग्रवादियों ने छह घर जला दिए। ग्रामीणों का आरोप है कि इस दौरान हमलावरों ने फायरिंग की। हमले में एक महिला की मौत हो गई। मृतक महिला की पहचान जोसकम हमार के रूप में हुई है। मृतक के तीन बच्चे हैं। ग्रामीणों का आरोप है कि हमलावर मैतेई समुदाय के थे। घटना के बाद कई लोग घर से भाग गए हैं। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।